नमस्कार विद्ध्यार्थियों आज की कख्षा में हमारे अध्यन का विशे है वीररस तो आईए आज हम वीररस का अध्यन करें वीररस का विशे उत्साहे अत्वा जोश होता है या अत्वा उत्साहे होता है विभाव, अनुभाव और संचारी भावों के संयोग से प्रमाता के हृदाय में इस्थित उत्साह नामक इस्थाई भाव प्रबुद्ध होकर वीररस के रूप में व्यक्त होता है वस्तुता है शत्रु के उत्कर्ष, उसकी ललकार, दीन दुख्यों का संताप, अत्वा धरम पर आई विपत्ति देखकर जब किसी के हृदाय में इन्हें जड़ से मिटाने का भाव उत्साह के रूप में प्रस्फोर्टित होता है तब वीररस का संचार होने लगता है वीररस के चार भहिद माने गए हैं, युद्ध वीर, दान वीर, दया वीर और धरम वीर, इन सब के मूल में स्थाई भावत उत्साह ही रहता है, ठीक है, स्थाई भावत तो सबका एक ही होगा, उत्साह है किन्तु इस उत्साह के अभिवक्ती भिन भिन छेत्रों में, भिन भिन रूप में होती है, जैसे युद्ध वीर में तो युद्ध को देखकर उत्साह की, युद्ध के लिए उत्साह अभिव marked होगा लड़ाई को देखकर मारू बाजा एवं चारणों के वीर गीत सुनकर शत्रू को सामने पाकर शत्रू की दुरदमनी शक्ति देखकर उससे युद्ध करके उसे पराजित करने का उत्सा है युद्ध वीर की अंतरगर्थ आएगा दयावीर देखो कभी किसी दीन हीन शोकार्त प्राणी को देखकर जब दया होती है और उसका कष्ट दूर करने का जो उत्सा है होता है तो वो दयावीर की अंतरगर्थ आएगा दिया करने का दीन ही इन्वेक्टी पर दिया करने का जो उत्सा है होता है वो दियावीर के इंतरगत आएगा दान वीर देखो गरीब और शोशित के जीवन यापन के लिए किसी सहरदय द्वारा दान देने का उत्सा है दानवीर के अंतरगत आता है कभी और धरमवीर देखिए कभी कश्ट सहäकर और प्राण देकर भी धरम पालन करने का जो उत्साह होता है वो धरमवीर के अंतरगत आएगा ठीक है तो इस परकार से दयावीर, युद्धवीर दानवीर और धरमवीर ये चार भेद हैं सबका इस्थाई भाव जो है वो उत्साह ही है लेकिन सबकी इस उत्साह इस्थाई भाव के अभी वेक्टि बिन बिन चेत्रों में बिन बिन रूप में होती है ठीक है युद्ध में अलग होगी दयावीर में अलग होगी दानवीर में अलग होगी और पालन करने का जो उत्सा होता है वो धरमवीर के अंतरगत आएगा दानवीर किसी गरीब शोशित को मतलब दान देने का जो उत्सा है वो दानवीर के अंतरगत आएगा दयावीर किसी मतलब पीडित वैक्ति को दीन हीन को पीडित वैक्ति है उस पर दया करने का जो उत्साह होता है वो दया वीर के अंतरगत आएगा और युद्ध वीर में शत्रू पक्ष को देख करके उसकी शक्ती को देखकर उसे युद्ध करना उसे प्राजित करने का जो उत्साह है वो युद्ध वीर के अंतरगत आएगा अब देखी वीर रसका उधारण देखिए मसत्ते कहता हुं सके मैं सत्य कहता हूं सके सुकुमार मत जानो मुझे यमराज से भी युद्ध में प्रस्तुत सदा मानो मुझे हे सार थे है द्रोन क्या आवे स्व्यम देवेंद्र भी वे भी न जीतेंगे समर में आज क्या मुझसे कभी मैथली शरण गुप्त के जैदरत वज से लिया गया है, इसमें यह अभिमन्यू के वचन है। तो रस कोन सा है, इसमें वीर रस है, और साही भाव उत्सा है उत्सा है का अश्रे कोन है, साही भाव का अभिमन्यू और अलंबन द्रोण आदी कौरवपक्ष के वीर इनको देख करके और इनसे युद्ध करने का उत्सा है जो है वो अभिमन्यू में उत्ध हुआ है अनुभाव अभिमन्यू के वचन और संचारी भाव गर्व हर्ष उत्सुकता ये सभी संचारी भाव का काम कर रही है अन्युधारन देखे इसका जैसे कालियनाग को देख करके श्री कृष्ण का जोश से भरना तो श्री कृष्ण देखो कालियनाग को देख करके उसे युद्ध करने के लिए उसे पराजित करने के लिए किस तरह से जोश से भर जाते हैं स्वयजाती की देख अतीव दुर्दशा वी गरहना देख मनुष्य मात्र की नीहार के प्राणी समुह के कष्ट को हुए समुत्तेजित वीर के सरी हितेशना से निज जन्म भूमी की अपार आवेश ब्रजेश को हुआ बनी महा बंक गठी हुई बहें नितांत विस्फारित न साइबाव जो है वो जाग्रित हुआ है अलंबन कालिया नाग उद्दीपन स्वयजाती की दुर्दशा को देखना मनुष्य मात्र की वी गरहना जन्म भूमी की हितेशना ये सब उद्दीपन का काम कर रही है अनुभाव देखो बोहों का टेड़ा होना नित्रों का फारि थूना और संचारी भाव है हर्ष चपलता आदी इसी परकार से एक अन्य उधान देखिए इसी परकार से वीर अभिमन्यू द्वारा अन्याय और छल कपट के प्रतिकार के निमित चक्र व्यूह का भीदन करने के निम्नलिकित प्रसंग में वीर रस का साक्षात अनु द्योती धारण किये उस काल जिस जिस ओर वह संग्राम करने को गया भगते हुए अरिवरिंद से मैदान खाली हो गया रत्पत कहीं भी रुद्ध उसका दृष्टी में आया नहीं सन्मुख हुआ जो वीर वह मारा गया तत्षण वहीं यहां शत्रु पक्ष क्या है आलंबन है और वेरियों का उनके सम्मुख आना उद्धीपन है उनका वद्ध करना रण भूमी में रत का बढ़ाते चले जाना यह सब अनुभाव है गर्व, हर्ष, धेर्य, उत्सुक्य, संचारी भाव है और इन सभी के संयोग से उद्भुत, उत्साह नामक, इस्थाई भाव, व वी द्रेस चुहे हो हमारा पूलन होता है